नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम देखेंगे कि क्या India आज भी एक third world country है या नहीं। ये जो कॉन्सेप्ट है फर्स्ट, second और third world वाले कंट्रीज का, ये एक्चुअली कोल्ड वॉर एरा के टाइम पे आया था, जो शीत युद्ध हुआ था वर्ल्ड वॉर टू होने के बाद। उस टाइम पर जब कुछ कंट्रीज यूएसए को और कैपिटलिज्म को सपोर्ट करते थे तो उनको फर्स्ट वर्ल्ड कंट्रीज कहा जाता था, और कोई कंट्रीज थे जो यूएसएसआर को और कम्युनिज्म को सपोर्ट करते थे तो उनको सेकेंड वर्ल्ड कंट्रीज कहा जाता था। तो जाहिर सी बात है, जो देश उन दोनों भी ग्रुप्स के साथ नहीं गए उनको third world countries कहा गया। सो टेक्निकली अगर देखा जाए तो India एक third world country है, along with Sweden, Finland, China, Ireland, Switzerland. ये जो टर्मिनोलॉजी है ना फर्स्ट, second, third world वाले कंट्रीज की, ये एक्चुअली अर्थ को, पूरे वर्ल्ड को डिवाइड करने वाली थी अकॉर्डिंग टू उनके पॉलिटिकल और इकोनॉमिक डिविजन्स पे। पर आपको पता है कि 1991 में यूएसएसआर का विभाजन हो गया और तभी कोल्ड वॉर भी खत्म हो गया। सो, उसके बाद से first, second, third world countries का जो कॉन्सेप्ट है उसे ज़्यादा कोई भाव नहीं देता। तो इंस्टेड उसके जगह पे वर्ल्ड बैंक ने developed, developing and transition economies का कॉन्सेप्ट लाया। एंड ओवर द इयर्स ये जो कॉन्सेप्ट है third world economies वाला, ये काफ़ी रिडंडेंट हो गया, काफ़ी ऑब्सोलीट हो गया, और उसके जगह पे Developing Nations करके उन कंट्रीज को कहा जाने लगा। वो इसलिए क्योंकि हिस्टोरिकली जो third world countries थी वो काफ़ी पुअर थी और नॉन इंडस्ट्रियलाइज भी थी। मोर ओवर ये जो कॉन्सेप्ट है third world economies वाला, ये काफ़ी बार न्यू इंडस्ट्रियलाइज इकोनॉमीज पे भी लगाया जाता था, जैसे कि ब्राजील हो गया, चाइना हो गया। इतना ही नहीं, ये जो third world economies वाला जो कॉन्सेप्ट है ये नॉन अलाइन ग्रुप के लिए तो यूज किया ही जाता था। इनफैक्ट प्रॉस्परस इकोनॉमीज जो है, जैसे कि ऑस्ट्रिया हो गया, आयरलैंड, स्विट्जरलैंड, स्वीडन, ऐसे ग्रुप्स के लिए भी यूज किया जाता था। तो अभी आते हैं उस टॉपिक पे कि क्या India आज भी एक third world country है। अगर हम करंट सिनेरियो की बात करें तो हाँ, India आज भी एक third world country ही है, या फिर एक अपडेटेड वर्जन में आपको बोलूँ तो ये एक developing economy है। कोई भी कंट्री का जो डेवलपमेंट है उसे मेजर किया जाता है उसके पर कैपिटा इनकम पे, जीडीपी पर कैपिटा पे, लाइफ एक्सपेक्टेंसी, आप कितना साल तक जीते हैं ऑन एवरेज उस पे, लिटरेसी रेट, फ्रीडम इंडेक्स और काफी अन्य चीजों से भी मेजर किया जाता है। और अगर इन सारी पैरामीटर्स की बात करें तो India काफी पीछे है। वर्ल्ड बैंक के एक रिपोर्ट के मुताबिक India में सबसे ज्यादा गरीब लोग रहते हैं, और गरीबी यहाँ पर डिफाइन होती है कि वो बंदा जो दिन में 1.90 डॉलर्स, मतलब 2 डॉलर से भी कम अगर उसकी कमाई है तो उसको पुअर कैटेगरी में डाल दिया जाता है। इतना ही नहीं तो आज के डेट में 40 करोड़ इंडियंस के पास प्रॉपर सैनिटेशन भी नहीं है, मतलब प्रॉपर टॉयलेट्स, बाथरूम्स और पीने का पानी तक नहीं है। करप्शन है तो आपको पता ही है, देश की इकोनॉमी को पैरालाइज करके रख दिया है। हमारे इंफ्रास्ट्रक्चर को काफी मात्रा में इंप्रूवमेंट की जरूरत है। स्कूल, कॉलेजेस, रोड्स, हॉस्पिटल्स, अच्छी बिल्डिंग्स की बहुत ही ज्यादा जरूरत है India को। It's not a secret anymore. India world का सातवां बड़ा देश है, हमारे पास रिच कल्चर है, फिर भी हम टूरिज्म में काफी पीछे हैं। काफी लोग जो लड़कियों के जन्म को अशुभ मानते हैं वो लोग भी रिस्पॉन्सिबल है हमारे देश की ऐसी खराब हालत के लिए। अगर इकोनॉमिक फ्रंट पे बात करें तो इट्स इंपॉर्टेंट कि हम हमारा मार्केट्स ओपन करें और ज्यादातर एफडीआई भारत में लेके आए। पर आपको पता है क्या, यूएसए India को developing nation नहीं समझता। यूएसए के अकॉर्डिंग India जो है वो एक Developed Nation हो गया है। मुझे समझ में नहीं आ रहा इंडियंस के लिए बात ये खुशी की है या दुख की। अगर ऊपर ऊपर से देखें तो ऐसा लगेगा कि ये यूएसए ने हमें Developed Nation का दर्जा दे दिया, अभी सारे प्रॉब्लम्स ठीक हो गए, पर ऐसा नहीं है। देखिए, developing nation होने की वजह से India को काफी ट्रेड बेनिफिट्स मिलते हैं जो यूएसए को नहीं मिलते, और यूएसए India से ये ट्रेड बेनिफिट्स छीनना चाहता है क्योंकि ये जो ट्रेड बेनिफिट्स है इससे इनडायरेक्टली यूएस मार्केट अफेक्ट होता है। बट यूएसए को, इंडियंस को और जो भी अन्य जो राष्ट्र है उनको ये बात ध्यान रखनी है कि as compare to India US का इकोनॉमी 30 गुना बड़ा है, 30 टाइम्स। वैसे भी यूएस ने दे दिया है, इसका मतलब ये नहीं कि हम Developed Nation बन गए हैं। We should not be too concerned, क्योंकि अकॉर्डिंग टू यूनाइटेड नेशंस कोई भी देश जो है वो खुद को एक स्टेटस देता है। तो अगर हम डेवलप्ड है तो हम कहेंगे कि हाँ भाई हम डेवलप्ड है। So in that case India is still a developing nation, और India ये बार बार कहते रहता है कि हाँ भाई we are still a developing nation, जिसके चलते India को WTO world trade organisation में भी प्रेफरेंशियल ट्रीटमेंट जारी रहेगी। कोई टेंशन लेने वाली बात नहीं है। बट हम यही प्रे करेंगे कि जल्द से जल्द India खुद को Developed Nation कहे, एक घोषणा कर दे, एक डिक्लेयर कर दे। पर ये प्रोसेस काफी लंबा होने वाला है, हमें काफी फ्रंट्स पे काम करना पड़ेगा, economic wise, socially, politically, infrastructure में बढ़ोतरी लानी पड़ेगी। गर्ल चाइल्ड को बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का जो नारा है वो एक्चुअली सच करना पड़ेगा। सैनिटेशन वाइज हमें काफी इंप्रूवमेंट करनी पड़ेगी। जो हमारा लोअर तबका है, पुअर तबका है, उसको पॉवर्टी लाइन के ऊपर लाने की बहुत बहुत ज्यादा जरूरत है। I wish and I know कि आप भी यही विश करते हैं कि India एक दिन Developed Nation जरूर बनेगा। I pray and all the best to everyone. Thank you.